तो यह रहेगा कि भाई कभी भी है आप expensive phone जो होते हैं फ्लेक्शिक phone किसी भी company का अगर खरीद रहे हैं आपकी मेहनत के पैसे हैं भाई second hand में अपने पैसे waste मत किया करों नया लिया करों नया लोग है टेंशन नहीं रहेगी एक साल तक किसी भी mobile repair वाले की सखल देखने की जोर दोस्तों कैसे हैं आप देखो आज बड़े दुख के साथ मुझे वीडियो बनानी पड़ रही है एक प्रियान सुभाई ने मुझे mail करी है बिहार से mail करी है इन्होंने एक रिफर्विष फोन खरीदा था यानि की second hand phone करीदा दिल्ली से online order करके उनके साथ ऐसा स्कैम हुआ म आपको पेश लगा हुआ नजर आएगा यह साफ साफ की तरह कभी भी ओरिजिनल डिस्पले के नीचे पेश्ट ऐसे नहीं लगा होता गैस कीट लगी होती है साइड में जैसा कि आपको पता है मैं दिल्ली से हूँ आ यहां पर एशे की सबसे बड़ी marketing यहां पर क्या काम होत पादेंगे हम उन चार्ण करेंगे उन को रख देते हैं डब ब्र फोन जो होते हैं उनकी बोडी वगए उनको विचार्ण के बिल्कुल डब में एक तम ऐसा सजा के रख देंगे कि बाई एक दम नहीं और ऑलनाउन से दिखाकर उसके बारी में वारे में उस फून को बेग प्रियान सुभाई के साथ यह गेम होगा ओर इस पत्ते को जोड़ देते हैं जंपर उपर से टेप लगा देते हैं पेश लगा देते हैं उसके बाद वो पत्ता जुड़ जाता है डिस्प्ले लगेगी फोन अगर हलका सावी कस्टुमर के आच से गिरेगा ना तो उसके बाद जो हमने जुगाड किया तो जंपर वाला जंपतार वगरा मारके तो वह जुगाड हट जाएगा उसके बाद इसले में दिक्कत आ जाएगी ऐसी कहानिया करके मार्केट में फोन बेचे जाते हैं मैं तो कहना चाहूंँ हूं आवेर रहिएगा ओनलाइन बिल्कुल मत खरीद बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है अगर सत नहीं हो तो कम से कम पंदर अजार से उपर तो खरीदा ही होगा साथ आट अजार उपर लोग आ ले ले लेते तो ज्यादा अच्छा था तो मेरी राय में तो यह रहेगा कि भाई कभी भी है आप expensive phone जो होते ना flagship phone किसी भी अगर खरीद रहे हैं कि मैनत के पैसे हैं अपने पैसे वेश्ट मत किया करा हूं नया लिया लोग ना tension नहीं रहेगी एक साल तक किसी भी मुबाइल रपर वाले के सखल देखने की ज़रूत नीं पड़ेगी आपको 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 चार्जर चेंज करने की ज़रूत पड़े इंस्टागराम और यूटूब पर आपको दिखाये जाते हैं नए नए फोन चमकते होए और हम उसमें पागल बन जाते हैं यह कोटिंग होती है आपने गाडिया नहीं देखी जो मुबाइल फोन होते हैं इनके बीच फ्रेम होते हैं यह भी पेंट होते हैं आपको शायद नहीं पता होगा इसके बारे में जब आप यूज करने लगोगे ने डे टो डे लाइफ में आने के हाथ लगेंगे तब पेंट उतर उतर के हाथ में लगना सुरू हो जाता है भाई यह पेंटिंग होती है इनके फ्रेम में पीचे भी ग्लोसी पेंट करके और ऐसा चमका के पर सामने मुबाइल फोन दे दे जाता आपको लगता है बिल्कुल नया फोन किसी ने लगता चलाए नहीं बस एक डब्बे में रखा हुआ था पहली बार मैं ही चला रहा हूं भाई ऐसा नहीं होता चमका चमका के आपको दिखाए जाते हैं तो इसलिए कहना चाहूँगा बाई मैं तो साफ तो पर भाई ये रिफर्बिश फोन आप भाई अगर करें ओफ लाइन मार्केट से कर लिजिए कम से कम देख के कर लिजिए पर दोस्तों एक फिरी की एडवाइस आपको यह रहीगी मेरी तरफ से कि अगर आप ओन्लाइन फोन भाई कर लेते हैं तो उसके बाद किसी भी रिपेर वाले के पांस लेजिए पांच मिनट के लिए उसको बोलते ना भाई एक बार यह बता दे इसकी डिस्प्ले ओरिजिन है या नहीं यह और यह फोन खुला है या नहीं दुकान वाला आपको बिंदास बता देगा कुछ खर्चे पानी के पैसे देदे यह फोन खुला है या नहीं और इसकी डिस्प्लेश चेंज रखी है नहीं आपको बहले ही ना पता हो डिस्प्लेश चेक रने का तरीका मगर दुकान वालों को पता रहता है किसी दुकान वाले के चेक करा लो उसके बाद एक हफ्ते की जो टाइम दिया गया है यह तो अगर भी होके आप दनवा सकते हो वीडियो कहना चाहूंगा जितना हो सके शेयर करना अपने दोस्तों के साथ ताकि उनको भी पता चले मुबाइल फॉन लेने से क्या नुपसान हो सकते हैं इस तरीके के नुपसान होते हैं और बोन खोलने का बाद देखे इस तरीके से इस उसकी न